Hello friends, welcome to my YouTube channel Dynamic HVAC। Friends, क्या आपको पता है आपका मोबाइल का charger, लैपटॉप का charger या फिर किसी भी charger कितने watt का है? अगर आपको नहीं पता है तो आइए मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपने charger के नेम प्लेट को चेक करना है। वहाँ पे आपको दो चीज़ें मिलेंगी, पहला इनपुट, दूसरा आउटपुट। तो आपको आउटपुट का चेक करना है, आउटपुट का वोल्टेज कितना है, 5 वोल्ट है, 9 वोल्ट है या फिर 12 वोल्ट है। उसके बाद आप उस पर चेक कर सकते हैं उसका एम्पियर कितना है, ए करके लिखा होगा एम्पियर कितना है, आप देख सकते हैं, मैंने यह हाईलाइट किया हुआ है वीडियो में। फ्रेंड्स, अभी जो आपको एक नेम प्लेट शो कर रहा है charger का, उस पर तीन फॉर्मेट दे रखा है। एक है कि 5 वोल्ट है 3 एम्पियर निकालेगा, 9 वोल्ट है 2 एम्पियर निकालेगा, 12 वोल्ट है 1.5 एम्पियर निकालेगा। तो मैं तीनों का अलग अलग करके बताता हूँ कितने watt हो रहा है। पावर निकालने का फार्मूला आता है P is equal to VI, जहाँ पर P equal to power, V क्या है वोल्टेज है, I क्या है करंट है। आपका जो पहला वाला दिया हुआ है गिवन वोल्टेज 5 वोल्ट है, एम्पियर 3 एम्पियर है। तो हम फार्मूला में पुट करेंगे P equal to voltage है 5, एम्पियर है 3, तो P equal to 5 into 3 15 watt। तो फ्रेंड्स, पहले वाले का जो आ रहा है वो 15 Watts आ रहा है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे दूसरा देख सकते हैं, P equal to VI 9 volt है और 2 एम्पियर है, तो यहाँ पे 9 दूना 18, 18 Watts दूसरे वाले का आ रहा है। तो फ्रेंड्स, I hope अब आपको ये पता चल गया होगा कि charger का wattage, लैपटॉप का wattage या किसी भी charger का wattage निकालने का क्या फार्मूला होता है।